सर्कुलर मोशन नाम सी क्लियर हो रहे हैं सर्कुलर मोशन सर्कल जा ओते हैं? चकर तो कोई भी मोशन अगर किसी सर्कल में हो रहे हैं सर्कुलर मोशन जो भी एक सर्कल में हो रहे हैं उसको हम क्या बोलते हैं? सर्कुलर मोशन आपने वो गोल गूमने वाले जूले पर कभी भी जूले हो गया तो वो क्या होते हैं? सर्कुलर मोशन फैन क्या हो रहे हैं? यह क्या हो गया? सर्कुलर मोशन एन वी कोई फी body, अगर कोई car है, bicycle है, वो आपने, वो circus में भी देखाओगा, वो bike को ऐसे कोई के अंदर चलाता है, मौट के कुवर में, वो क्या है अपना circular motion, सो कोई फी motion, circle में हो, तो क्या होते है, circular motion, आइट, तो अभी हम circular motion क्या हो रहे, 2D में और मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था कि अगर में body यहाँ पे है तो मेरे को इसको दिखाने के लिए दो coordinates चाहिए X और Y So इसी लिए हम इसको 2D में Motion in 2D में Study कर रहे हैं ठीक है तो Circular Motion So इसमें हम सबसे पहले एक Angular Velocity and Angular Acceleration Angular Displacement यह पीन चीज़े इसमें Study करेंगे and Equations of Motions वो Circular Motion के लिए कैसे valid है फोर Study करेंगे and then Concept So हम देखेंगे Angular Displacement Angular Velocity and Angular Acceleration and Kinematics Equations So Angular Displacement Velocity Acceleration and Kinematics Equations So सबसे पहले हम Angular Displacement पे चलते हैं तो हमने पहले Displacement देखा था जिसमें हमने Body का X Component बताया था ठीक है तो X Component को हमने कैसे डिफाइन गया था कि X equal to 20 पे है मेरी Body X equal 30 पे है तो Angular Displacement में कैसे दिखाएंगे अगर ये मेरी Let's Say कोई पी Axis है ये Axis of Reference है इसको मैंने वैसके X नान दे दिया So अगर मेरे को Body की Position यहाँ पे दिखा लिए है Let's Say ये R है Radius और ये Theta ये Theta Radius में है जैसे आपने सुना होगा कि ये पूरा 360 डिग्री होता है Half ये 180 डिग्री होता है ना तो ऐसी Radius होता है Radius भी जैसे डिग्री होता है तो Radius भी एक Unit है Angle को Measure करने की ठीक है तो एक Relation होता है Pi Radius Is Equals to 180 डिग्री ये देख सकते हैं ठीक है तो अगर आपको ये Angle को जैसे होता है ना कि एक मिटर 100 सेंटिमीटर के बराबर होता है उसी तरह Pi Radius 100 स्थी डिग्री के बराबर होता है ठीक है Pi की Value के होता है 3.14 या फिर 22 by 7 अगर हमें Angular Displacement दिखा लिया Body की तो उसको हम Radius में शो करते है ठीक है तो मैं बोलूँगा कि जो Body की अगर Body यहां पे है मेरी तो उसकी जो Angular Displacement है वो Theta Radius हों से ठीक है यह Theta यानि कि Body अगर यहां से लेके यहां तक गई तो मैं बोलूँगा कि जो Body की Displacement है Angular Displacement वो क्या होगी जितना उसने Angle Cover किया उसकी इककोल होगी And that मैं पहदूँगा कि Theta Theta Radius के बराबर है So उसी तरह अज जैसे मालो एक आपने Relation पढ़ाओगा Math में कि जो Arc Length होती है Arc Length वो Radius इंटू Theta Radius के बराबर होती है अगर मेरे को ये वाली Arc Length निकालने है कि Body ने Distance कितना Cover किया ये तो ठीक है Angular Displacement आपने बता दिया कि Theta Radius की Angular Displacement है अगर आपको निकालने है कि Body ने Distance कितना Travel किया यानि कि This Distance S तो कैसे निकालेंगे इस Distance को मैं S बोल रहा Arc Length तो ये एक Math में Relation होती है कि Arc Length is equal to Circle का Radius into इंटू इंगल Theta Theta is in Radius तो इसमे मैं बोल रहूँ है S is equals to R Theta तो ये मेरे पास Relation हो जाएगा S is equal to R Theta तो ये मेरे पास Relation हो गया S is equals to R Theta एंगुलर Displacement मेरे पास Theta हो गया तो जैसा कि आपने देखा कि इसको हम Radiance में बोलते हैं इसको Theta Rad ये भी बोल सकते हो तो इसी से Angular Velocity का Definition आता है ये तो था Angular Displacement ये इसे Angular Velocity का Definition आता है Angular Velocity होता है D Theta By DT So जैसा मतलब इसको भी आप दो पार्ट्स में कर सकते हैं Like Average Angular Velocity ये हो जाए का Delta Theta Upon Delta T Change in Angle Change in Angular Displacement बोले Upon Change in Time So ये आपको Average Angular Velocity दे देगा ठीक है तो अगर आपको Instantaneous Angular Velocity चाहिए उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा Limit Delta T tends to 0 Delta Theta By Delta T Is Equals To D Theta By DT So ये आपको क्या देदेगा Instantaneous Angular Velocity So जो Angular Velocity होती है जैसे मैं Angular Displacement को Theta से Denote कर रहा हूं उसी तरह है जो ये D Theta By DT Angular Velocity है उसको मैं Omega से Denote करता हूं This is known as Omega ठीक है तो Angular Displacement Angular Velocity को मैं Omega से Denote करता हूं मैं कहा रहता हूं कि जो Omega मेरे पास वो D Theta By DT के Equals है D Theta By DT Omega Equals D Theta By DT Right तो इसमें जैसा हमने देखा था कि Arc Length S Equal R Theta है Right तो ये तो हो गया मेरे पास Path Travelled Path Length जो Body ने Actually Length Travelled किया So ऐसी एक Definition होती है कि जो Speed होती है वो क्या होती है Path Length का Derivative With Respect To Time ये तो मैं देखा Change in Path Length Upon Time या फिर Distance Travelled Upon Time So B S By DT क्या हो जाएगा मेरे पास R D Theta By DT क्योंकि R Constant है तो मैं differentiation से बार निकाल सकता हूँ And this gives me Speed So Speed मेरे पास V क्या हो जाएगी R D Theta By DT Is Omega जैसा मैंने यहां पर Proof किया हूँ Omega is D Theta By DT Angular Velocity Is D Theta By DT So V Is Equus To Omega Angular Velocity का मतलब क्या है कि Angular Displacement यानि कि Body Per Unit Time में कितना Angle से आगे बढ़ रही है Right तो यह मेरे पास जो Speed है वो Omega R के इककोल हो जाएगी ठीक है तो ऐसी जैसे हमने Define क्या था जो Acceleration होती है वो क्या होती है Changing Velocity upon Time So इसमें हम कर सकते हैं जो Acceleration होती है दो तरह की Angular Acceleration ठीक है एक तो Average Angular Acceleration होगी और क्यों होगी Instantaneous So Average Acceleration and Instantaneous Acceleration Instantaneous Angular Acceleration So जैसे हमने Motion in 1D या फिर इसमें देखा था की Change in Velocity upon Time मेरेको Acceleration की Value देता है ठीक है तो जो Angular Acceleration है वो कैसे निखा लेंगे Common Sense Change in Angular Velocity upon Time gives me Angular Acceleration So Average Angular Acceleration होगी Delta Omega upon Delta T Change in Angular Velocity upon Change in Time ये मेरेको Average Angular Acceleration दे देगा एंड इसको हम Alpha से Denote करते हैं Alpha Symbol Adjust एंड उसी तरह Delta Omega by Delta T अगर मैं Delta T टाइम बहुत छोटा लेनू जैसा हर टाइम हम करते आ रहे हैं तो वो मेरेको Instantaneous Angular Acceleration की Value दे देगा So, D Omega by DT will be equal to Alpha Instantaneous ठीक है तो ये मेरेको D Omega by DT Alpha उसकी Value दे देगा So, इसमें हमने देखा V is equal to Omega R है So, D V by DT मेरे पास क्या हो जाए R D Omega by DT So, D Omega by DT मेरे पास क्या है Alpha So, यहाँ प्या put करने Acceleration is equal to R Alpha तो हमने ऐसे 3 Relations निकाले They are very important बहुत जादा important है S is equal to R Theta अगर आपको Path Lens निकालनी है तो R into आप Angle and Radian से Multiply कर दे Velocity is equal to Omega R अगर आपको Velocity निकाल लिए Tangential Velocity जो Tangential Velocity है वो हर Point पे Along का Tangent होगी ठीक है Magnetic उर्थम ने बताया Omega R होगा और उसकी Tangent के Along होगी हर Point पे ऐसे ठीक है So, 3 Relations है V is equal to Omega R S is equal to R Theta and Alpha A is equal to Alpha इनको याद रखे याद में रखे प्रॉब्लम इनी में से आता है एक्जाम में ठीक है So, ये तो थे मेरे पास ये equations So, इनी के help से जैसा कि हमने देखा कि सारा बिल्कुल similarity Motion in 1D जी है इसकी Like जो भी हमने angular acceleration angular displacement जो भी चीज़े हमने define की तो उनने देखा कि वो सब Motion in 1D की तरह है तो जो हमने motion in 1D में kinematic equations use की है So, वो भी इसके लिए valid होने चाहिए बिल्कुल सही बात है क्योंकि जब सब चीज़े सेम है तो इसके लिए valid होना चाहिए तो हम यहाँ पे लगा सकते है जो first मेरी equation की kinematic V minus V0 is equals to 80 So, यहाँ पे हम लगा सकते है omega minus omega naught is equals to alpha t So, जैसा मैंने वागते बोला था कि यह constant acceleration के लिए है तो जो यह वाला relation है वो constant angular acceleration के लिए है किसके लिए है constant angular acceleration ठीक है So, V minus और यह कह है angular velocity यह initial angular velocity So, omega minus omega 0 is equals to alpha t मेरे को यह first equation दे देगा and जो second equation दी मेरे पास वो क्या थी X is equals to V0 t plus half AT square यह मेरे पास second kinematics equation थी So, मैं इससे लिख सकता हूँ X replaced by theta V0 replaced by omega 0 t plus half alpha t square So, यह मेरे पास second kinematics equation है Right and जो हमने third equation पढ़ी थी वो क्या थी V square V square minus V0 square is equals to 2 AX इस case में क्या हो जाएगी यह omega square minus omega 0 square is equals to 2 alpha theta So, यह तीन equations So, यह वाली तीन equations kinematic equations in circular motion है बिल्कुल similar to this Just आपको जो velocity उसको angular velocity से replace करना है displacement को angular displacement से replace करना है and acceleration को angular acceleration से So, यह आपके पास 3 kinematics equation आजाएंगी So, these are very helpful in solving the problem of circular motion बहुत ज्यादा help करते है यह तीन equations similar है बिल्कुल So, यह था आपका last of the case chapter